Hello students, hope you all are good. Dear children, in this video I am going to teach you lesson 16 of grammar book. So open your books, grammar books, page number 71. The name of the chapter is अनेक शब्दों के लिए एक शब्द. So let's start. Listen carefully बेटा. ये देखिए चित्र, जो चित्र बनाए हमने यहाँ पे बताना है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द देना है। अनेक शब्द दिए होते हैं उनके लिए सिर्फ हमने एक शब्द देना है। देखिए अनेक शब्द क्या है, जो चित्र बनाए उनके लिए एक शब्द क्या आएगा, चित्रकार। जो गाना गाता हो, ये अनेक है ना, इसके लिए एक शब्द क्या आएगा, गायक। मिट्टी के बर्तन बनाने वाला, ये अनेक शब्द हो गए, उसका आंसर आएगा कुम्हार। बच्चों, आपने देखा और पढ़ा कि ऊपर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया गया है। कम शब्दों में बात कहना भी एक कला होती है, इससे बात आसानी से समझ आ जाती है। भाषा को सरल व प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया गया है। क्यों किया गया है? भाषा को सरल व प्रभावशाली बनाने के लिए। नेक्स्ट पेज, ये हैं कुछ ऐसे ही शब्दों को आप पढ़ें, वन से टेन तक हैं आपके सेकंड यूटी में। जो मिठाई बनाता हो हलवाई, जो मांस खाता हो मांसाहारी, जो फल सब्जी खाता हो शाकाहारी, विद्या प्राप्त करने वाला विद्यार्थी, जो गहने बनाता हो सुनार, जो चिकित्सा करे मतलब इलाज करे चिकित्सक, जो किसी से ना डरे निडर, जो डरता हो डरपोक, सप्ताह में एक बार होने वाला साप्ताहिक, हर रोज़ होने वाला दैनिक। तो ये थे आपके वन से लेके टेन तक। अब देखिए पेज नंबर सेवेंटी थ्री है। एक शब्द के सही विकल्प चुनकर निम्नलिखित वाक्यों के रिक्त स्थान भरने हैं। आपने दो दो शब्द दिए हैं, आपने जो सही वाला है वो चुनना है। निकिता के माता पिता नहीं हैं, वह डैश है। क्या हुई, अनाथ या स्नात? करेक्ट आंसर इज अनाथ। उसके माता पिता नहीं हैं, वह अनाथ है। शर्मा जी डैश हैं, वह लोगों का इलाज करते हैं। तो चिकित्सा हुए कि चिकित्सक? चिकित्सक हैं। हमें आलस नहीं करना चाहिए, डैश लोगों को कोई पसंद नहीं करता। आलस, आलस भरे या आलसी, यहाँ पे आएगा आलसी। आज हमारे विद्यालय का डैश समारोह है, ये साल में एक बार होता है। तो कौन सा समारोह है? वार्षिक।
अब आगे देखिए, अनेक शब्दों के लिए दिए गए उचित एक शब्द से उनको मिलाना है बेटा। जो किसी से ना डरे, उसको बोलते हैं निडर। अपने देश की वस्तु स्वदेशी। लोहे की चीज़ें बनाने वाला लुहार। खेती करने वाला किसान। महीने में एक बार होने वाला मासिक। तो लेकिन ये जो बेटा मैचअप दिए हैं, ये आपको मैचअप फॉर्म में नहीं करना, ये आपको वैसे ही इसको अच्छी तरह से लर्न करना है। नेक्स्ट पेज देखिए। उचित शब्द छांट कर मछलियों में आपने लिखना है, विद्या प्राप्त करने वाला, हमने पीछे भी पढ़ा है, विद्यार्थी। जो फल सब्ज़ी खाता हो, वो होता है शाकाहारी। जो कभी ना मरे, उसको हम बोलते हैं अमर। जो परिश्रम करता हो, परिश्रमी। जहाँ पुस्तकें रखी गई हों, पुस्तकालय। तो ये भी सारा क्या है? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इनके अनेक शब्द ये वाले हैं और उसके लिए एक शब्द ये वाला है। इसके अनेक शब्द ये हैं, एक शब्द ये है। तो बेटा ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है, आपने बुक में, अपनी ग्रामर बुक में लिखना है और ये जो सारे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हैं, ये आपने लर्न भी करना है। Thank you, have a good day.